हमने यहाँ पे दो डाई थ्रो किए, मुझे ऑल पॉसिबल आउटकम्स लिखने हैं। अब जो मेरा फर्स्ट डाई है इसमें वन से लेके सिक्स तक कोई भी नंबर आ सकता है और सेकेंड डाई में भी वन से लेके सिक्स तक कोई भी नंबर आ सकता है। अब अगर फर्स्ट डाई में वन आता है तो सेकेंड डाई में वन आ सकता है और अगर फर्स्ट डाई में वन आता है सेकेंड डाई में टू आ सकता है। सिमिलरली सेकेंड डाई में थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है और सिक्स आ सकता है। सिमिलरली अगर फर्स्ट डाई में टू आता है पहले तो सेकेंड डाई में वन आ सकता है, टू आ सकता है एंड सो ऑन। तो मेरा यहाँ पे सारे पॉसिबल आउटकम्स ये होंगे। मैं नोटिस करूं मेरे यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स होंगे थर्टी सिक्स अगर मैं काउंट करता हूं तो। अब यहाँ पे हमें इस टेबल को कंप्लीट करना है, यही करते हैं हम। कह रहे हैं सम ऑफ टू डाई। अब हमें निकालना है अगर सम मेरा थ्री है तो उसकी Probability निकालनी है। अब मैं देखता हूं यहाँ पे कौन कौन से केसेस हैं जहां पे सम थ्री है। सम थ्री हो सकता है टू वन में और वन टू में, तो यहाँ पे मेरा दो केसेस में सम थ्री है, तो इसकी Probability होगी नंबर ऑफ केसेस जहां पे सम थ्री है यानी two divided by total number of outcome यानी टू बाई थर्टी सिक्स, ये आएगा मेरा वन बाई एटीन। सिमिलरली हम फोर के लिए करते हैं। अब सम फोर मेरा आ सकता है थ्री वन पे, टू टू पे और वन थ्री पे, तो ये मेरे तीन आउटकम्स हैं ऐसे, तो इसकी Probability आएगी थ्री बाई थर्टी सिक्स, ये आएगा मेरा वन बाई ट्वेल्व। सिमिलरली हम फाइव के लिए करते हैं। अब फाइव जो है मेरा ये आ सकता है फोर वन से, थ्री टू से, टू थ्री से और वन फोर से, यानी ये चार टाइम्स आ सकता है, तो इसकी Probability होगी फोर बाई थर्टी सिक्स यानी वन बाई नाइन। अब हम यहाँ पे सम सिक्स की बात करते हैं। अब जो सिक्स है मेरा ये आ सकता है फाइव वन से, फोर टू से, थ्री थ्री से, टू फोर से और वन फाइव से। मैं नोटिस करूँ ये मेरा फाइव टाइम्स है, फाइव आउटकम्स में आ रहा है, तो यहाँ पे Probability होगी फाइव बाई थर्टी सिक्स। अब हम सेवन का करते हैं। सेवन की बात करें तो सेवन आ सकता है मेरा six one, five two, four three, three four, two five और वन सिक्स में, यानी ये मेरा आ रहा है सिक्स टाइम्स, तो इसकी Probability होगी सिक्स बाई थर्टी सिक्स यानी वन बाई सिक्स। अब हमें नाइन का निकालना है। नाइन की बात करें तो नाइन आ सकता है six three, five four, four five और थ्री सिक्स में, यानी फोर टाइम्स, तो इसकी Probability होगी फोर बाई थर्टी सिक्स यानी वन बाई नाइन। टेन की बात करें तो टेन आ सकता है मेरा सिक्स फोर, फाइव फाइव और फोर सिक्स से, यानी तीन टाइम्स, तो इसकी Probability होगी थ्री बाई थर्टी सिक्स यानी वन बाई ट्वेल्व। अब इलेवन की बात करें तो इलेवन आ सकता है सिक्स फाइव और फाइव सिक्स में, तो ये टू टाइम्स आता है, तो इसकी Probability होगी टू बाई थर्टी सिक्स यानी वन बाई एटीन। तो मेरा यहाँ पे ये टेबल फिल हो गया।